हेलो, नमस्कार जी। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है। जी हाँ, आप तक सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन पहुँचा रहे हैं बिग ब्रेकिंग न्यूज। नई संसद भवन से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत बड़े बड़े ऐलान कर दिए हैं। जी हाँ, आप सभी जानते हैं संसद की जो कार्रवाई है वो आज भी चल रही है। महिला आरक्षण बिल को लेकर लगातार विवाद हो रहा है संसद में। उसके बाद भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व काफ़ी सारे राज्य के मुख्यमंत्रियों ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से क्या कुछ इन्फॉर्मेशन आई हुई है। वीडियो को देखेंगे अंत तक। अगर आपके पास एक ration card है, आप एक गरीब परिवार से हैं, आप चाहे मिडिल परिवार से हैं, तो भी इस वीडियो का अंत तक देखिए भाई। बहुत बड़े ऐलान कर दिए हैं। रात को आई है सबसे बड़ी खुशखबरी। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। आपको जितनी भी सरकार के द्वारा कल्याणकारी योजनाएँ आती रहती है, चाहे छोटी योजना हो चाहे बड़ी योजना है, चाहे उसका लेना देना आपसे हो, उसकी काम की खबर जो भी हो, सबसे पहले आपको मिलेगी भाई। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, नई संसद भवन से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या बड़े ऐलान किए हैं। जी हाँ, आप सभी जानते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक ही मंशा है कि कोई भी गरीब परिवार, जी हाँ, भूखा न सोए। इसको लेकर के प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना चला रखी है दिसंबर 2023 तक। आप सभी जानते हैं भाई, इसे छः महीने के लिए और आगे बढ़ाया जा सकता है जून 2024 तक। इसके साथ साथ अब चीनी, जी हाँ, आपको चीनी मात्र बारह रुपये प्रति किलो के हिसाब से मिलने वाली है। जितने भी कोटे धारक हैं उन सभी को आदेश जारी कर दिए हैं। जो भी अब आप अगर कोटा लेने जाएँगे तो आपको जो चीनी है बारह रुपये प्रति किलो के हिसाब से मिलने वाली है। प्रत्येक परिवार को पाँच किलोग्राम तक चीनी अब हर महीने दी जाएगी भाई। काफ़ी सारे राज्य इसमें सहमति जता चुके हैं। काफ़ी सारे राज्यों में अब ये जो नियम है लागू होना बाकी है। वहीं काफ़ी सारे राज्य आपको चीनी बिल्कुल फ्री भी प्रोवाइड करवा रहे हैं। जैसे राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में जो चीनी है वो बिल्कुल फ्री दी जा रही है, लेकिन एक किलोग्राम दी जा रही है। अब सभी राज्यों को निर्देश जारी कर दिए गए हैं कि चीनी जो है अब सभी राज्य देंगे भाई, लेकिन अलग अलग नियम के हिसाब से आपको देंगे। केंद्र सरकार जो है वो बारह रुपये प्रति किलो के हिसाब से चीनी की जो घोषणा है वो कर चुकी है। हम बात करेंगे डबल राशन की। जी हाँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक और बड़ी मंशा है कि जितने भी गरीब परिवार हैं जिन्होंने भूकंप व अपना बाढ़ से घरों को खोया है, वह अपनों को भी खोया है, वह उनको अब राशन जो है डबल देने की तैयारी में है। दिसंबर 2023 तक उनको जो राशन है वो डबल मिलेगा। एक राशन केंद्र सरकार देगी, एक राशन आपको राज्य सरकार देगी। राज्य सरकार आपको राशन में कई अनेक प्रकार की जो सुविधाएँ हैं वो देने वाली है, जिसमें आपको सरसों का तेल भी मिलेगा, वो आपको चने की दाल भी मिलेगी, वह काफ़ी सारे राज्य आपको इसमें जो सोयाबीन ऑयल है वो भी देने वाले हैं भाई। यानी कि भाई डबल राशन के साथ साथ आपको जो घर में यूज होने वाली चीज़ें हैं वो भी आपको मिलेगी। अब हम बात करें आपको कि आपको दूध व गुड़ भी अब जो राशन की दुकान है वहाँ से मिलने वाला है। जी हाँ, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने गुड़ व कॉस्मेटिक के सामान, उसके साथ साथ दूध व घर में यूज होने वाली सभी प्रकार की जो चीज़ें हैं वो अब राशन की दुकानों पर उपलब्ध करवा दी है, वहाँ से भी आप अब ले सकते हैं। अगली बड़ी खबर आ रही बड़ी ही महत्वपूर्ण है पेट्रोल और डीजल को लेकर। जी हाँ, बहुत बड़ा ऐलान कर दिया गया है। पेट्रोल और जो डीजल के दाम थे लगातार स्थिर बने हुए थे पूरे देश भर में, ना घट रहे थे ना बढ़ रहे थे। तकरीबन हम बात करें तो भाई तीन से चार महीने पहले इनके जो दाम थे वो बढ़ाए या घटाए गए थे, लेकिन अभी स्थिर बने हुए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब तकरीबन दस रुपये तक पेट्रोल और डीजल पर कम कर सकते हैं भाई। वहीं अगर जीएसटी के दायरे में इसे पूर्ण रूप से लागू कर लेती है सभी सरकारें तो भाई ये पेट्रोल जो डीजल है वो तकरीबन तीस रुपये तक सस्ता हो जाएगा। बड़ी खबर है भाई। आपको मैं बता दूँ, अब आपको पेट्रोल तकरीबन सौ रुपये के आसपास मिल रहा है। काफ़ी सारे राज्य पचानवे रुपये या फिर सौ रुपये या फिर एक सौ पाँच रुपये के आसपास आपको दे रहे हैं। अगर तीस रुपये कम हो जाते हैं सीधे ही तो सत्तर पिचहत्तर रुपये के आसपास आपको प्रति लीटर के हिसाब से पेट्रोल मिलने वाला है। वही डीजल की बात करें तो डीजल भी आपको साठ पैंसठ रुपये प्रति लीटर के हिसाब से मिलेगा। जैसे ही जीएसटी के दायरे में सरकार इसे लेके आएगी। काफ़ी सारे राज्य सहमति जता चुके हैं, काफ़ी सारे रहे हुए हैं, वे भी अगर सहमति जता देते हैं तो इसका जो फ़ायदा है वो आम जनता को होने वाला है। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, चार करोड़ से ज़्यादा मकान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आवास योजना के तहत दे चुके हैं। जी हां, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत चार करोड़ से ज़्यादा लोगों को घर दिए जा चुके हैं। आपको मैं बता दूं, अब तकरीबन दो करोड़ और लोगों को घर दिए जाएंगे। अभी अभी बड़ा ऐलान किया है। तकरीबन आपको मैं बता दूं, जो शहरी आवास योजना है उसको लॉन्चिंग दे दी गई है भाई। शहरी आवास योजना को लॉन्चिंग दे दी गई है। ग्रामीण आवास योजना आपकी जल्द लॉन्च की जाएगी। जिन्होंने पहले फॉर्म भर रखे थे उनकी जो पहली किस्त आ चुकी थी, दूसरी जो किस्त है वो 25 तारीख के आसपास आपकी आ जाएगी। वह आपकी जो थर्ड किस्त है वो भी दिवाली से पहले ही आ जाएगी। यानी कि भाई जिन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत पहले आवेदन दे रखा था उनके जो पैसे हैं वो आने स्टार्ट हो चुके हैं और नए जो आवास योजना के तहत आवेदन देने वाले हैं वो दे सकते हैं। सबसे पहले जो आवास योजना निकाल रखी है वो है शहरी आवास योजना, उसके तहत अगर आप आवेदन देने वाले हैं तो दे सकते हैं। आपके लिए पोर्टल खोल दिया गया है। आपको इसमें फ्लैट दिया जाएगा, दो आपको मकान, उसके साथ साथ एक शौचालय, उसके साथ साथ आपको किचन व बिजली व पानी आपको इसमें कनेक्शन करके सरकार खुद दे रही है। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे तो सरकार उन महिलाओं के लिए चरणबद्ध तरीके से जो मोबाइल फ़ोन है, स्मार्टफोन है वो बांट रही है। एक करोड़ और महिलाओं को जोड़ दिया है। अब प्रधानमंत्री की एक ही मंशा है। जी हाँ, सभी महिलाओं को स्मार्टफोन के साथ जोड़ा जाए। अब राजस्थान गवर्नमेंट जिस प्रकार से स्मार्टफोन के साथ जोड़ रही है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो सरकार है, जहाँ जहाँ बीजेपी की सरकार है वहाँ पर भी अब आपको स्मार्टफोन जो है वो देखने को मिल सकते हैं आने वाले दिनों में। भाई इसका खाका तैयार किया जा रहा है, जल्द इस पर पूरी अपडेट जैसी आएगी वो भी आपको मिल जाएगी। वहीं सिलाई मशीन 2023 की जो सिलाई मशीनें हैं वो भी 25 तारीख से बांट दी जाएगी। जिन्होंने पहले आवेदन दे रखा था सिलाई मशीन 2023 के तहत उन महिलाओं को सिलाई मशीन जो है वो 25 से बांट दी जाएगी। भाई आपको मैं बता दूं, अगर आप भी नई सिलाई मशीन 2023 के तहत आवेदन देने वाली हैं, आप एक महिला है तो आप भी आवेदन दीजिएगा। आपको भी तकरीबन तीन हज़ार पाँच सौ रुपये या फिर आपको एक सिलाई मशीन सरकार खुद प्रोवाइड करवा रही है। आपको मैं बता दूं, लगातार मोदी सरकार व राज्य सरकारें लगातार प्रयास कर रही है कि गरीबों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, ज़्यादा से ज़्यादा समृद्ध बनाने की जो प्रयास है वो किए जा रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा जो स्कीमें हैं वो लॉन्च की जा रही है। आने वाले दिनों में और भी स्कीमें लॉन्च होगी। सबसे पहले आपको वीडियो मिले, आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले भाई और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें भाई। आपको मैं बता दूं, अभी अभी रात को ये जो बड़ी घोषणा ये की गई, जिसमें पेट्रोल, चीनी, डबल राशन, चार करोड़ से ज़्यादा मकान दे चुकी है, दो करोड़ और मकान दिए जाने हैं। आगे भी काफ़ी सारी योजनाएं आती रहेंगी, आप चैनल पे बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।